सो दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? I hope कि आप लोग अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे, साथ में बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी अच्छी तरह से तैयारी कर रहे होंगे। सो दोस्तों, आप सभी को पता हुआ कि बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी दिनों से तैयारी कर रहे हैं ताकि अच्छे से अच्छे अंक प्राप्त कर सके। सो दोस्तों, आज के इस वीडियो हम देखेंगे क्लास 12th History यानी कि इतिहास के VVI objective question answer से संख्या 5, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। दोस्तों, आप भी बोर्ड एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हैं तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहे, क्योंकि यह वीडियो आपके लिए बेहद ही खास होने वाला है, इस लास्ट तक बने रहे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम सोनू, आप देख रहे हैं education by Gupta YouTube channel. Channel पर चैनल सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल आइकन उसको भी दबाए के लाओ कर ली ताकि लेटेस्ट वीडियो आपको मिलता रही सबसे पहले। सो दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक कर दे, साथ ही इस वीडियो को अपने व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक ग्रुप में भी शेयर कर दे ताकि सभी छात्र को पता चल सके, वो भी जुड़ सके, वो भी तैयारी करके अच्छे से अच्छे अंक प्राप्त कर सके। सो दोस्तों, इससे पहले का वीडियो आप नहीं देखे हैं तो वीडियो के नीचे लिंक है या चाहे प्ले लिस्ट में आपको बहुत सारे वीडियो मिल जाएगा, वहां से देखिए सभी प्रश्न को अच्छी तरह से याद कर ले। दोस्तों, आपको बता दें इस वीडियो में इतिहास के जितने भी प्रश्न हैं काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, सभी प्रश्न को आप लोग ध्यान सुने, कोशिश करके अच्छी तरह से याद कर ले, क्योंकि यही सब प्रश्न है जो कि आपकी बोर्ड एग्जाम में पूछे जाते हैं। दोस्तों, आपको बता दें इस वीडियो में जो भी प्रश्न है, प्रश्न का आंसर आप सभी को पहले से मालूम है, तो नीचे जाके कमेंट करिए ताकि आप सभी को भी पता चले कि आपका जो तैयारी वह कैसा है। तो चलिए दोस्तों, इस कमाल के वीडियो को शुरू करते हैं, एक एक करके सभी प्रश्न को देखेंगे, तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक बने रहे और सभी प्रश्न को अच्छी तरह से याद कर ले। इससे पहले का वीडियो आप नहीं देखे तो उसे भी जाके देख ले। तो यहाँ पे देख सकते हैं इतिहास का प्रथम प्रश्न यहाँ पे कि हड़प्पा सभ्यता की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता क्या थी। यानी दोस्तों पूछ रहा है कि हड़प्पा सभ्यता की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता क्या थी। इसका राइट आंसर हम बात करें तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, इसका राइट आंसर है नगर योजना। यानी दोस्तों हड़प्पा सभ्यता की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता क्या थी, तो नगर योजना थी। तो एक का जो सही आंसर ऑप्शन है इसका राइट आंसर है। अगले प्रश्न यहाँ पे देखते हैं दोनों प्रश्न की हड़प्पा सभ्यता का शासन किसके हाथों में था। यानी दोस्तों ये भी प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है और एग्जाम में काफी बार पूछे जा चुके हैं कि हड़प्पा सभ्यता का शासन किसके हाथों में था। इसका राइट आंसर हम बात करें जिसका जो सही आंसर है ऑप्शन बीस का राइट आंसर है व्यापारी की। यानी दोस्तों हड़प्पा सभ्यता का शासन किसके हाथों में था, तो व्यापारी के हाथ में यह शासन था। तो दो का जो सही आंसर ऑप्शन बीस का राइट आंसर है। अगले प्रश्न यहाँ पे देखते हैं, तीनों प्रश्न कह रहा है कि हड़प्पा सभ्यता के पतन का मुख्य कारण क्या था। यानी दोस्तों कि हड़प्पा सभ्यता के पतन का मुख्य कारण क्या था। इसका राइट आंसर हम बात करें इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, इसका राइट आंसर उपरोक्त सभी। यानी दोस्तों हड़प्पा सभ्यता के पतन का मुख्य जो कारण था वह तीनों था, ठीक है, जो कि आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हैं, यह तीनों जो कि हड़प्पा सभ्यता के मुख्य पतन थे, ठीक है। तो तीन का जो सही आंसर ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है।
अगले प्रश्न यहाँ पे देखते चार प्रश्न की हड़प्पा सभ्यता में सर्वप्रथम किस स्थल की खुदाई हुई थी? यानी तो कह रहा है कि हड़प्पा सभ्यता में सर्वप्रथम किस स्थल की खुदाई हुई थी। तो यहाँ पे देख सकते चार ऑप्शन दिया, इसी प्रकार आपको बोर्ड एग्जाम में भी देखने को मिलेगा। जो भी यहाँ पे सही रहेगा तो आपको गोला करना होगा। तो इसका राइट आंसर हम बात करें, इसका जो सही आंसर है ऑप्शन सी, इसका राइट आंसर हड़प्पा। यानी तो हड़प्पा सभ्यता में सर्वप्रथम किस स्थल की खुदाई हुई थी? तो हड़प्पा की खुदाई हुई थी। चार का जो सही आंसर ऑप्शन है सी, इसका राइट आंसर है। सो दोस्तों अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया तो वीडियो को शेयर करें ताकि और भी छात्र जुड़ सके, वो भी तैयारी करके बेहतर से बेहतर अंक प्राप्त कर सके। इससे पहले का वीडियो आप नहीं देखे तो आपके सामने आई बटन दिख रहा है, उस पर क्लिक करके और वीडियो देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों हम अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। इससे पहले आपको बता दें किसी ने काफ़ी अच्छी लाइन कही है कि जितना बड़ा बड़ा सपना, मैं यानी कि कह रहा है कि जितना बड़ा सपना उतनी बड़ी तकलीफें, जितनी बड़ी तकलीफें उतनी बड़ी जो कि कामयाबी। यानी सो काफ़ी अच्छी लाइन है कि जितना बड़ा आपका सपना होगा उतनी बड़ी आपको तकलीफें भी होगी, जितनी बड़ी तकलीफें होगी उतनी बड़ी आपको कामयाबी भी मिलेगी। तो चलिए दोस्तों हम अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगले प्रश्न यहाँ पे देखते पांचवें प्रश्न की हड़प्पा सभ्यता में बंदरगाह यानी कि गोदीबारा का साक्ष्य कहाँ से है? यानी सो हड़प्पा सभ्यता में बंदरगाह का साक्ष्य कहाँ से है? इसका राइट आंसर हम बात करें इसका जो सही आंसर है ऑप्शन ए, इसका राइट आंसर है लोथल से। यानी सो ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर है। तो पाँच का जो सही आंसर ऑप्शन ए है। अगले प्रश्न यहाँ पे देखते छह नंबर प्रश्न की मौर्य काल में टकसाल का प्रधान कौन था? यानी दोस्तों मौर्य काल में टकसाल का प्रधान कौन था? इसका राइट आंसर हम बात करें इसका जो सही आंसर है ऑप्शन है सी, इसका राइट आंसर है जो कि यहाँ पे देखते हैं पन्याध्यक्ष। यानी तो मौर्य काल में टैक्स काल का प्रधान कौन था? तो वह पन्याध्यक्ष था। ठीक है, तो यह शब्द बोलने में कठिनाई हो रहा है तो आप यहाँ पे पढ़ भी सकते हैं। तो छः का जो सही आंसर ऑप्शन है सी, इसका राइट आंसर है। अगले प्रश्न यहाँ पे देखते सातवां प्रश्न की मौर्य वंश की राजधानी कहाँ थी? यानी तो मौर्य वंश की राजधानी कहाँ थी? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिया, इसका राइट आंसर हम बात करें इसका जो सही आंसर है ऑप्शन बीस का राइट आंसर है पाटलिपुत्र। यानी तो मौर्य वंश की राजधानी कहाँ थी? तो पाटलिपुत्र थी, जो कि पाटलिपुत्र को हम पटना के नाम से भी जानते हैं। तो सात का जो सही आंसर ऑप्शन बीस का राइट आंसर है। अगले प्रश्न यहाँ पे देखते आठवें प्रश्न की मौर्यकालीन राज्य कलिंग कहाँ स्थित था? मौर्यकालीन राज्य कलिंग कहाँ स्थित था? यानी कि स्टेट कहाँ स्थित था? इसका राइट आंसर हम बात करें इसका जो सही आंसर है ऑप्शन है सी, इसका राइट आंसर उड़ीसा। तो दोस्तों आपको यह कि मौर्यकालीन राज्य कलिंग कहाँ स्थित था? तो उड़ीसा में स्थित था। तो आठ का जो सही आंसर ऑप्शन है सी, इसका राइट आंसर है।
दोस्तों आपको बता दें, अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप लोग टेलीग्राम, टेलीग्राम जो चैनल है वहाँ से ज्वाइन हो जाइए, क्योंकि वहाँ पे आपको ये सारी पीडीएफ मिल जाएगा। आपको हम बता दें कि टेलीग्राम चैनल पे आपको जाना है, आपको सर्च करना है Education by guptaji, आप वहाँ से जो कि जुड़ सकते हैं, या आपको वीडियो के नीचे भी लिंक मिल जाएगा, वहाँ से भी आप लोग जुड़ सकते हैं। वहाँ पे आपको काफ़ी अच्छी अच्छी पीडीएफ मिलेगा, जिससे आप रिवीजन करके यानी कि पढ़ के बेहतर से बेहतर अच्छे अंक ला सकते हैं। और साथ में आपको वीडियो के माध्यम से भी आपको हम तैयारी करा रहे हैं, ठीक है। तो अगले प्रश्न यहाँ पे देखते हैं, नौ प्रश्न कह रहा है कि मौर्य प्रशासन में समाहर्ता कौन था, यानी तो मौर्य प्रशासन में समाहर्ता कौन था। इसका राइट आंसर हम बात करें तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन में क्या हो जाए तो ऑप्शन बी यहाँ पे राजकीय, राजकीय कर संग्रह, ठीक है। तो नौ का जो सही आंसर ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगले प्रश्न यहाँ पे देखते जो दसवां प्रश्न कह रहा है कि मौर्य काल में ब्राह्मणदेय क्या थे, यानी तो मौर्य काल में ब्राह्मणदेय क्या थे। इसका राइट आंसर हम बात करें तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है भूमि दान, यानी तो मौर्य काल में ब्रह्मदेय क्या थे तो वह भूमि दान थे। तो दस का जो सही आंसर ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। अगले प्रश्न यहाँ पे देखते जो ग्यारहवें प्रश्न कह रहा है कि यहाँ पे कि अशोक ने महेंद्र एवं संघमित्रा को धर्म प्रचार के लिए कहाँ भेजा था, यानी तो अशोक ने महेंद्र एवं संघमित्रा को धर्म प्रचार के लिए कहाँ भेजा था, यानी कि धर्म प्रचार करने के लिए कहाँ भेजा गया था। इसका राइट आंसर हम बात करें इसका जो सही आंसर है ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है श्रीलंका। तो ग्यारह का जो सही आंसर ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। अगले प्रश्न यहाँ पे देखते बारहवें प्रश्न की अशोक किस वंश का शासक था, अशोक किस वंश का शासक था। तो इसका राइट आंसर हम बात करें तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है मौर्य वंश का। तो दोस्तों आपको याद कि अशोक किस वंश का शासक था, तो मौर्य वंश का शासक था। तो बारह का जो सही आंसर ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। अगले प्रश्न यहाँ पे देखते तेरहवें प्रश्न की अशोक किस बौद्ध भिक्षुक के प्रभाव से बौद्ध बना था, यानी तो अशोक किस बौद्ध भिक्षुक के प्रभाव से बौद्ध बना था। तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिया है, इसका राइट आंसर हम बात करें तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है उपगुप्त, यानी सो अशोक किस बौद्ध भिक्षुक के प्रभाव से बौद्ध बना था, तो उपगुप्त जो कि यहाँ पे प्रभाव से बौद्ध बना था। तो तेरह का जो सही आंसर ऑप्शन है ए इसका राइट आंसर है। सो दोस्तों अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक कर दी, क्योंकि आपके लिए हम काफ़ी मेहनत करके वीडियो बना रहे हैं ताकि जो भी छात्र इस चैनल पे जुड़ रहे हैं वो भी तैयारी करके अच्छे से अच्छे अंक प्राप्त कर सके। साथ ही इस वीडियो को अपने व्हाट्सएप ग्रुप फेसबुक ग्रुप में भी शेयर कर दी ताकि जो भी छात्र तैयारी कर रहे हैं वो भी तैयारी करके अच्छे से अच्छे अंक प्राप्त कर सके। सो दोस्तों इससे पहले का वीडियो आप नहीं देखे तो वीडियो के नीचे लिंक या चैनल प्ले लिस्ट में आपको बहुत सारे वीडियो मिल जाएगा, वहाँ से देखिए सभी प्रश्न को अच्छी तरह से याद कर ले। दोस्तों आपको बता दें कि अगर आप लोग चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में एक बेल आइकन उसको भी दबा के लाओ करिए ताकि लेटेस्ट वीडियो आपको मिलता रहे सबसे पहले, ठीक है। और साथ में आप लोग जो टेलीग्राम चैनल है वहाँ से भी जाके जुड़ जाइए ताकि आपको जो भी यहाँ पे हम आपको पीडीएफ प्रोवाइड कराएंगे वह आपको मिल सके, ठीक है, और तैयारी आप अच्छी तरह से कर सके। तो चलिए दोस्तों हम अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगले प्रश्न यहाँ पे देखते हैं चौदहवें प्रश्न की मौर्य काल में कलिंग की राजधानी कहाँ थी? यानी दोस्तों करा है कि मौर्य काल में कलिंग की जो कि कलिंग की राजधानी कहाँ थी। इससे पहले भी प्रश्न आया था लेकिन उस प्रश्न में और इस प्रश्न में जो कि अंतर है, प्रश्न का आंसर सेम होगा लेकिन यहाँ पे जो कि घुमा के आपको इसी प्रकार से बोर्ड एग्जाम में प्रश्न पूछे जाएंगे। तो इसका राइट आंसर हम बात करें तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है तोबली। यानी तो मौर्य जो कि हम बात करें तो मौर्य काल में कलिंग राजधानी कहाँ थी, तो तोबली थी, ठीक है। तो चौदह का जो सही आंसर ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। अगले प्रश्न यहाँ पे देखते पंद्रहवें प्रश्न कह रहा है कि यहाँ पे आर्यभट्ट कहाँ का निवासी था। दोस्तों ये प्रश्न काफ़ी महत्वपूर्ण है और काफ़ी बार एग्जाम में पूछे जा चुके हैं कि आर्यभट्ट कहाँ का निवासी था। इसका राइट आंसर हम बात करें तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है पाटलिपुत्र। यानी दोस्तों आर्यभट्ट कहाँ का निवासी था, तो पाटलिपुत्र का निवासी था। पंद्रह का जो सही आंसर ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है यानी कि करेक्ट आंसर है। अगले प्रश्न यहाँ पे देखते हैं सोलह प्रश्न की भारत का प्रथम नगरीकरण कब हुआ था। यानी दोस्तों आपसे एग्जाम में पूछ सकता है कि भारत का प्रथम नगरीकरण कब हुआ था। इसका राइट आंसर हम बात करें इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर जो कि हड़प्पा काल में। यानी दोस्तों भारत का प्रथम नगरीकरण कब हुआ था, तो हड़प्पा काल में हुआ था। तो सोलह का जो सही आंसर ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर है। अगले प्रश्न यहाँ पे देखते हैं सत्रहवें प्रश्न की गीता रहस्य किसकी रचना है। गीता रहस्य किसकी रचना है। इसका राइट आंसर की हम बात करें तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर है बाल गंगाधर तिलक। यानी तो गीता रहस्य किसकी रचना है, तो बाल गंगाधर तिलक की है। आपसे एग्जाम में पूछ सकता है कि गीता रहस्य किसकी रचना है या इन किनके द्वारा लिखा गया है या इनका लेखक कौन है, तो वह यहाँ पे बाल गंगाधर तिलक। तो सत्रह का जो सही आंसर ऑप्शन है बीस का राइट आंसर है। दोस्तों आपको एक बात बता दें कि आप बेहतर तैयारी करना चाह रहे हैं तो आप जो भी वीडियो देख रहे हैं उसे पाँच से छः दिन के बाद एक बार फिर से देख लीजिएगा। इससे क्या होगा, रिवीजन होगा, रिपीट होगा और आपको हर एक प्रश्न अच्छी तरह से याद भी हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि हम बात करें आप तो एक बार प्रश्न याद करते हैं, उसके बाद क्या करते हैं कि आप उसे पढ़ना ही यानी कि रिवीजन करना ही छोड़ देते हैं, ठीक है। और जो भी छात्र यहाँ पे रिवीजन करता है तो उनको हर एक प्रश्न अच्छी तरह से याद रहता है शुरू से लेकर अंत तक जो भी पढ़ा है। और ऐसे में एग्जाम में जो जहीं से अगर बात करिए बुक के बीच से भी प्रश्न पूछता है तो उसको याद रहता है और वह बना के आता है तो उनका जो अंक वो काफ़ी बेहतर आता है। तो ऐसे में आप लोग भी रिवीजन करिए, पढ़ाई के साथ साथ रिवीजन करना जरूरी है, तभी जाके आपको हर एक प्रश्न दिमाग में बैठे रहेगा, ठीक है।
अगले प्रश्न यहाँ पे देखते जो अठारहवें प्रश्न कह रहा है कि गीता के महत्व पर किसने विचार व्यक्त किए थे, यानी दोस्तों गीता के महत्व पर किसने विचार व्यक्त किए थे। इसका राइट आंसर हम बात करें तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर उपरोक्त सभी। यानी तो गीता के महत्व पर किसने विचार व्यक्त किए थे, तो वह थे यहाँ पे महात्मा गांधी, ऑप्शन बी यहाँ पे विवेकानंद, ऑप्शन सी यहाँ पे बाल गंगाधर तिलक। यानी कि यह तीनों ने गीता के महत्व पर विचार व्यक्त किए थे, इसलिए इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर डी है उपरोक्त सभी। अगले प्रश्न यहाँ पे देखते हैं उन्नीसवें प्रश्न की मनुस्मृति के रचयिता कौन थे, मनुस्मृति के रचयिता कौन थे। इसका राइट आंसर हम बात करें जिसका जो सही आंसर है ऑप्शन वन क्या हो जाएगा, तो ऑप्शन डी यहाँ पे मनु। यानी तो मनुस्मृति के रचयिता कौन थे, तो मनु थे। उन्नीस का जो सही आंसर ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। अगले प्रश्न यहाँ पे देखते हैं बीसवें प्रश्न की महाभारत की रचना किसने की थी, महाभारत की रचना किसने की थी। दोस्तों आप लोगों का आंसर क्या है जल्दी से नीचे कमेंट करिए, क्योंकि आप लोग बच्चे से ही पढ़ते आ रहे हैं और साथ में बात करिए तो आप नाइन्थ और जो कि टेंथ में भी यह जो प्रश्न है आप पढ़ चुके हैं, तो आप लोग आंसर जल्दी से कमेंट करिए। हम इसका राइट आंसर की बात करें तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है, जो कि आप देख सकते हैं यहाँ पे वेद व्यास। यानी तो महाभारत की रचना किसने की थी, तो वेद व्यास ने की थी, ठीक है। तो जो भी चाहते हैं यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी कमेंट की, तो उन सभी का यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अगले प्रश्न यहाँ पे देखते हैं किस प्रश्न की प्राचीन भारत के महाकाव्य का नाम क्या था, प्राचीन भारत के महाकाव्य का नाम क्या था। इसका राइट आंसर हम बात करें तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है रामायण महाभारत। यानी दोस्तों इक्कीस का जो सही आंसर ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। सो दोस्तों आपको बता दें मेरा एक सेकेंड चैनल भी जिसका लिंक वीडियो के नीचे मिल जाएगा, जाकर चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल आइकन उसको भी दबा के लाओ के लिए लेटेस्ट वीडियो आपको मिलता रहे सबसे पहले। दोस्तों आपको बता दें उस चैनल पे ऑनलाइन जुड़े वीडियो आपको मिलेगा, तो जाके जल्द चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि लेटेस्ट वीडियो आपको मिलता रहे सबसे पहले। तो दोस्तों अगले प्रश्न यहाँ पे देखते जो बाईसवें प्रश्न कह रहा है कि यहाँ पे जो कि मनुस्मृति में कितने प्रकार के विवाह का उल्लेख किया गया। यानी दोस्तों काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, आपसे एग्जाम में पूछ दिया जा सकता है कि मनुस्मृति में कितने प्रकार के विवाह का उल्लेख किया गया है। इसका राइट आंसर हम बात करें जिसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर आठ। तो आपको याद रखिए मनुस्मृति में कितने प्रकार के विवाह का उल्लेख किया गया है, तो आठ विवाह का उल्लेख किया गया है। तो बाईस का जो सही आंसर ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। अगले प्रश्न यहाँ पे देखते जो तेईसवें प्रश्न करा है कि बुद्ध का सारनाथ में दिया गया प्रथम उपदेश क्या कहलाता है। यानी तो बुद्ध का सारनाथ में दिया गया प्रथम उपदेश क्या कहलाता है। इसका राइट आंसर हम बात करें तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है वह यहाँ पे धर्म चक्र प्रवर्तन। यानी तो तेईस का जो सही आंसर ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। सो दोस्तों आपको बता दें किसी ने कमाल की बात कही कि खुश होकर काम किया तो खुशी और सफलता दोनों मिलेगी। यानी सो काफ़ी अच्छी लाने की खुश होकर आप कोई भी काम करेंगे तो आपको खुशी और सफलता दोनों मिलेगी, ठीक है। तो हमेशा कोई भी काम कीजिए खुशी यानी कि शुद्ध दिल से कोई भी काम कीजिए, ठीक है। इससे क्या होगा कि आपको भी जो कि तनाव मुक्त रहेगा और आपको करने भी में उस काम में मज़ा आएगा, ठीक है। अगले प्रश्न यहाँ पे देखते हैं चौबीस नंबर प्रश्न की त्रिपिटक में कौन सा ग्रंथ आता है? तो कह रहा है कि त्रिपिटक में कौन सा ग्रंथ आता है। इसका राइट आंसर हम बात करें जिसका जो सही आंसर है ऑप्शन डी, इसका राइट आंसर उपरोक्त सभी। यानी दोस्तों हम बात करें तो त्रिपिटक में कौन सा ग्रंथ आता है तो वह यहाँ पे देखते हैं सूत्र पिटक, ऑप्शन बी यहाँ पे विनय पिटक, ऑप्शन सी यहाँ पे जो कि अभिधम्म पिटक। ये तीनों पिटक, ये, ये तीनों है जो कि त्रिपिटक ग्रंथ में आता है, ठीक है। इसलिए इसका जो सही आंसर ऑप्शन डी, इसका राइट आंसर उपरोक्त सभी। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं पच्चीसवें प्रश्न की इनमें कौन बुद्ध के प्रिय शिष्य थे? इनमें कौन बुद्ध के प्रिय शिष्य थे? यानी कि यहाँ पे कहा है कि इनमें बुद्ध का जो कि प्रिय शिष्य यानी कि हम बात करिए काफ़ी अच्छे से जिसे हम प्रिय भी कर सकते हैं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हम बात करें इसका जो सही आंसर ऑप्शन डी है आनंद। यानी सो बुद्ध के जो प्रिय शिष्य थे वह थे आनंद। पच्चीस का जो सही आंसर ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। तो दोस्तों आपको बता दें इस वीडियो में इतिहास के कुल यहाँ पे जो कि पच्चीस प्रश्न थे। तो पहले से आपको कितने प्रश्न याद थे सही सही नीचे कमेंट करिए। वीडियो आपको कैसा लगा ये भी नीचे जाके कमेंट करिए। उम्मीद करते कि वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दे, साथ ही इस वीडियो को अपने व्हाट्सएप ग्रुप फेसबुक ग्रुप में भी शेयर कर दे ताकि और भी छात्र जुड़ सके, वो भी तैयारी करके अच्छे से अच्छे अंक प्राप्त कर सके। इससे पहले का वीडियो आप नहीं देखे हैं तो वीडियो के नीचे लिंक है या चाहे पहले लिस्ट में आपको बहुत सारे वीडियो मिल जाएगा, वहाँ से देखिए सभी प्रश्न को अच्छी तरह से याद कर ले। सो दोस्तों आप लोग चाहे पे नए चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में एक बेल आइकन उसको भी दबा के लाओ कर ले ताकि लेटेस्ट वीडियो आपको मिलता रहे सबसे पहले। और साथ में आपको बता दें कि आप लोग टेलीग्राम चैनल से जाके जुड़ जाए ताकि आपको वहाँ से बेनिफिट मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों फिर किसी और वीडियो के साथ जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।